नमस्कार दोस्तों सोटक का सुलूशन चलने में आपका स्वागत है आज आपको बताऊंगा कि एनिडेक्स से जब भी आप लेते हो तो आगे वाले का जो सिस्टम है वो बलोग होता है या माउस के उपर इस प्रकार से क्रोस का रेड निसान दिखाई देता है तो इसका इसलिए अभी जोक एंट्रोफेन यहां पे खुल जाएगा लेकिन यहां पे आप अभी इंस्टोल अनिस्टोल पे जाओगे न तो वहां पे किसी प्रकार से कुछ भी काम नहीं करेगा तो इसलिए इसका जो समाधान है वो कैसे करना है वो मैं आपको इस वीडियो में बतान हुम तो टेवीवर के ऊपर यह जो होता है open होता है मावस यह ब्लोग नहीं होता इसमें सबसे पहले control panel खौलना है और यहां category के अंदर जाना है और large icon पे click करना है ठीक है इसपर click करने के बाद में आपको क्या करना है नेचे चलना है और यहां पे यूजर अकाउंट दिया होगा इस पे कलिक करना है ठीक है यूजर अकाउंट पे कलिक करने के बाद में इस प्रकार से स्क्रीन आपके सामने आ जाएगी इसके आगे क्या करना है वो आप सुनते रहिए और चैनल को स चैनल के ऊपर मिलेगे चेंज यूजर अकाउट काउंट के एंट्रॉल सेटिंगस दे रहा है इसके उपर कली कर ने पहुन दीडूरा करने के बाद में यह उपर होगा इसको पकर धिंचना एंट जेता रहा है इस्थरुंद करने करने कि बाद में अपकी स्क्रीन हो इस परकार से आपको दिखाई देगी और एंडेकस के उपर यह उपर आ चैंज परकार्च परकार से Ee करना की स्क्रीन देखें हैं इस परकारकी सी इस स्करीन करते हैं यहां 국 करों और फिर निचे इसको पकड़ करके वापस से कीच माँस करना है, अब क्या करना है कि इसको OK पर क्लिक करना है, और OK क्लिक करने के बाद में फिर से वही स्क्रीन वापस आजा जाएगी, तो यहां इस बार क्या करना है, कि चेंज वेने दिज नोटिफिकेस्टन फिएर, इसके पर क्लिक नहीं करना है, यहां पर आपको क्या करना है, यह पर क्लिक करना है, दूसरी बार जब आता है यह मेसेज, तब आपको यह करना है, पहली बार आपको यह नहीं करना है, और यहां पर OK कर देना है, तो इस परकार से आपका जो माउस है वो अनब्लोक हो जाएगा, उसक नहीं करेगा इसलिए कंप्यूटर को रिस्टार्ट करना बहुत जरूरी है सुचना अच्छे लेगी तो चैनल को सस्क्राइब जरूर करें लाइक करें और ये वीडियो ज्यादा से ज्यादा से शेयर करें धन्यवाद थैंक यू